Welcome to next exam. आज है 6 अगस्त 2022 और 6 अगस्त 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन ही पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय ट्रैफिक लाइट दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 5 अगस्त को अंतर्राष्ट्रीय ट्रैफिक लाइट दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। जेम्स होंग द्वारा डिजाइन किए गए और 1918 में पेटेंट कराए गए दुनिया के पहले डिजाइंड सिग्नल की वर्षगांठ को चिन्हित करने के लिए हर साल 5 अगस्त को ये अंतर्राष्ट्रीय ट्रैफिक लाइट दिवस मनाया जाता है। अच्छा, अभी 1 अगस्त को मुस्लिम महिला अधिकार दिवस और वर्ल्ड लंग कैंसर डे मनाया गया था। 2 अगस्त को पिंगली वेंकैया की 146वीं जयंती मनाई गई। जो भारतीय ध्वज का प्रारंभिक डिजाइन था वो पिंगली वेंकैया ने डिजाइन किया था। इस बार इनकी 146वीं जयंती मनाई गई है और अभी आज़ादी का अमृत महोत्सव चल रहा है, तो इनकी जयंती पर एक स्मारक डाक टिकट भी जारी किया गया। तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। अच्छा, आज के इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने स्कूली शिक्षा में बड़े पैमाने पर परिवर्तन लाने के लिए नीति आयोग के साथ त्रिपक्षीय समझौता किया है? तो अभी अरुणाचल प्रदेश गवर्नमेंट ने स्कूली शिक्षा में बड़े पैमाने पर परिवर्तन लाने के लिए नीति आयोग के साथ त्रिपक्षीय समझौता किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब अरुणाचल प्रदेश, तो ये है मैप में अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल क्या है? ईटानगर। अरुणाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन है? पेमा खांडू। और अरुणाचल प्रदेश के प्रेजेंट टाइम पे गवर्नर कौन है? Brigadier B D Mishra.
अच्छा, अभी अरुणाचल प्रदेश में कुंड लोहित नदी पर भगवान परशुराम की इक्यावन फीट ऊंची प्रतिमा स्थापित की जाएगी। अप्रैल 2022 में जीएसटी राजस्व संग्रह में अरुणाचल प्रदेश शीर्ष पर रहा था और होलोंगी में अभी ग्रीन फील्ड हवाई अड्डा बनेगा। अरुणाचल प्रदेश में होलोंगी में ग्रीन फील्ड हवाई अड्डा बनेगा। अच्छा, अरुणाचल प्रदेश में अररिनम नाम की जनजाति पाई जाती है। इतना आपको अरुणाचल प्रदेश के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के उनचासवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में कौन पदभार ग्रहण करेंगे? तो अभी जस्टिस उदय यू ललित भारत के उनचासवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में पदभार ग्रहण करेंगे। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। इनका नाम है जस्टिस उदय यू ललित. तो आपको कई जगह जस्टिस यू यू ललित भी लिखा दिखेगा। ये हैं जस्टिस यू यू ललित और यही अभी भारत के उनचासवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में पदभार ग्रहण करेंगे। अच्छा, अभी प्रेजेंट टाइम पे हमारे मुख्य न्यायाधीश कौन है? जस्टिस एन वी रमन्ना। कौन है? Justice N V Ramana. Next question है, हाल ही में अमेरिका की सीनेट ने किसे नाटो में शामिल होने के प्रस्ताव को मंजूरी दी? तो अभी अमेरिका की सीनेट ने स्वीडन और फिनलैंड इन दोनों देशों को नाटो में शामिल होने के प्रस्ताव को मंजूरी दी। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है, उपयुक्त दोनों। अब नाटो, तो नाटो की फुल फॉर्म क्या है? North Atlantic Treaty Organisation. अच्छा, नाटो की स्थापना कब हुई? 1949 में। और नाटो का हेडक्वार्टर कहाँ है? ये क्वेश्चन कल मैंने आपको इंस्टाग्राम पर क्विज सेक्शन में पूछा था। मैक्सिमम स्टूडेंट का इसका आंसर गलत था। अच्छा, बहुत बार ये मैंने आपको बताया होगा और अक्सर ये हेडक्वार्टर, ये कैपिटल मैं आपको बताता रहता हूँ, फिर भी आप ये चीज़ें भूल जाते हो। इंस्टाग्राम पे कल मैंने क्विज में ये क्वेश्चन पूछा था कि नाटो का हेडक्वार्टर कहाँ है, तो मैक्सिमम स्टूडेंट का आंसर गलत था। ये चीज़ें आप गलत मत करो, इनको आप याद करो। नाटो का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? ब्रुसेल्स में। मैक्सिमम स्टूडेंट पेरिस आंसर कर रहे थे, ऐसा आप कैसे कर सकते हो? नाटो का हेडक्वार्टर ब्रुसेल्स में है। अच्छा, जो मैं क्विज पोस्ट करता हूँ इंस्टाग्राम पे, उसे आप अटेम्प्ट किया करो, जिससे कि आपको क्वेश्चन सॉल्व करने की हैबिट बनेगी और आपको पता चलेगा कि कौन सी चीज़ें आप भूल रहे हो। इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पे इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। जो इंस्टाग्राम पर स्टोरी का सेक्शन होता है, वहां पे मैं क्विज पोस्ट करता हूं, डेली आप क्विज अटेम्प्ट किया करो। तो ध्यान रखना, नाटो का हेडक्वार्टर ब्रसेल्स में है और नाटो के प्रेजेंट टाइम पे सेक्रेटरी जनरल कौन है? जेंस स्टोल्टेनबर्ग। कौन है? Jens Stoltenberg. नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जुलाई माह में भारत का तीसरा सबसे बड़ा कोयला आपूर्तिकर्ता कौन बना है? तो अभी रूस।
जुलाई 2022 में भारत का तीसरा सबसे बड़ा कोयला आपूर्तिकर्ता बना। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब रूस, तो ये है मैप में रूस। रूस की कैपिटल क्या है? मॉस्को। रूस की करेंसी क्या है? रशियन रूबल। और रूस के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? व्लादिमीर पुतिन। अच्छा, रूस के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? मिखाइल मित्सुतिन। अभी रूस ने 2024 के बाद अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष केंद्र छोड़ने का फैसला किया है। 2022 में भारत का सबसे बड़ा डाई अमोनियम फास्फेट खाद्य आपूर्तिकर्ता रूस बना है। और रूस के पत्रकार हैं दिमित्री मुराटोव। दिमित्री मुराटोव को नोबेल पीस प्राइज मिला था, लेकिन इन्होंने यूक्रेन की बच्चों की मदद के लिए ये नोबेल पीस प्राइज बेच दिया है। ध्यान रखना, ये रूस के पत्रकार हैं और रसिया यूक्रेन विवाद अभी बहुत चर्चा में रहा, तो इन्होंने यूक्रेन के बच्चों की मदद के लिए अपना नोबेल पीस प्राइज भेज दिया है। अच्छा, रूस में उरल के पहाड़ हैं, रूस में लेक बैकाल है, रूस में माउंट एल्बरस है। अच्छा, रूस की संसद का नाम क्या है? ड्यूमा। ध्यान रखना, रूस की संसद का नाम ड्यूमा है और जापान की संसद का नाम क्या है? डाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मिथिलेश चतुर्वेदी का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो मिथिलेश चतुर्वेदी ये एक अभिनेता थे और अभी इनका निधन हो गया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये थे मिथिलेश चतुर्वेदी, ये एक अभिनेता थे और अभी इनका निधन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में स्वदेशी रक्षा उपकरण विकसित करने के लिए किस आईआईटी ने डीआरडीओ के साथ साझेदारी की है? तो अभी स्वदेशी रक्षा उपकरण विकसित करने के लिए आईआईटी रुड़की ने डीआरडीओ के साथ साझेदारी की। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब पहले डीआरडीओ, डीआरडीओ की फुल फॉर्म क्या है? Defence research and development organisation. DRDO की स्थापना कब हुई? 1958 में। डीआरडीओ का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। और डीआरडीओ के प्रेजेंट टाइम पे चेयरमैन कौन है? जे सतीश रेड्डी। अच्छा, कई बार डीआरडीओ का मोटो एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो डीआरडीओ का मोटो क्या है? Strength origin is in science, यानी कि बलस्य मूलम विज्ञानम। ये संस्कृत में है और इसी को इंग्लिश में कहें तो strength origin is in science. अब आईआईटी की बात है तो अभी भारतीय भाषा प्रौद्योगिकी को बढ़ावा देने के लिए आईआईटी मद्रास ने नीलेकड़ी केंद्र लॉन्च किया है। आईआईटी कानपुर ने निर्माण त्वरक कार्यक्रम शुरू किया है। आईआईटी कानपुर ने अंतरिक्ष रोबोट के लिए जैव प्रेरित कृत्रिम मांसपेशी विकसित की है। और आईआईटी मद्रास ने जो सेप्टिक टैंक होते हैं उनकी सफाई के लिए एक रोबोट डेवलप किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा देश 2022 के लिए संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद आतंकवाद विरोधी समिति की अध्यक्षता करेगा? तो अभी अपना देश भारत 2022 के लिए संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद आतंकवाद विरोधी समिति की अध्यक्षता करेगा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यानी कि UNSC, United Nation Security Council, इसकी स्थापना कब हुई? 1945 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यूयॉर्क में। अच्छा, एक क्वेश्चन बनता है कि यूएनएससी में कितने मेंबर हैं? तो इसमें टोटल 15 मेंबर हैं, जिसमें से 5 परमानेंट मेंबर हैं और 10 नॉन परमानेंट मेंबर हैं। ये जो 5 परमानेंट मेंबर हैं इन्हीं को पे फाइव कंट्री कहा जाता है। तो पे फाइव कंट्री कौन है? यूएस, यूके, फ्रांस, रसिया और चाइना। ये 5 पे फाइव कंट्री है, यानी कि यूएनएससी की परमानेंट मेंबर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय राजमार्गों के गुणवत्ता परीक्षण के लिए किसे चुना गया है? तो अभी राष्ट्रीय राजमार्गों की गुणवत्ता परीक्षण के लिए उड़ीसा को चुना गया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। मोबाइल परीक्षण वैन के माध्यम से राष्ट्रीय राजमार्गों की गुणवत्ता का परीक्षण किया जाएगा और ये जो मोबाइल परीक्षण वैन है ये हर तिमाही में लगभग 2000 किलोमीटर राष्ट्रीय राजमार्ग का परीक्षण करेगी। अब उड़ीसा, तो ये है मैप में उड़ीसा। उड़ीसा की कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर। उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर कौन है? नवीन पटनायक। और उड़ीसा के गवर्नर कौन है? गणेशी लाल। अच्छा, उड़ीसा में है व्हीलर द्वीप और व्हीलर द्वीप का नाम बदल के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप रखा गया है। उड़ीसा दिवस या उत्कल दिवस कब मनाया जाता है? ये 1 अप्रैल को मनाया जाता है। अभी उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने लॉकडाउन लिरिक्स नामक पुस्तक का विमोचन किया। राष्ट्रीय एमएसएमई पुरस्कार 2022 में उड़ीसा को प्रथम पुरस्कार से सम्मानित किया गया और कम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल पृथ्वी सेकंड का सफल परीक्षण उड़ीसा में किया गया। अच्छा, उड़ीसा में सुनाबेड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, कोठागढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नलवन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बैसीपल्ली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, देवरीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। अच्छा, उड़ीसा में रज पर्व मनाया जाता है, चैत्र जात्रा उत्सव भी उड़ीसा में मनाया जाता है। उड़ीसा में लिंगराज टेम्पल है, कोणार्क टेम्पल है, जगन्नाथ टेम्पल है। इतना आपको उड़ीसा के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पाकिस्तानी सेना के किस लेफ्टिनेंट जनरल को क्वेटा में बारहवीं कोर कमांडर के तौर पर नियुक्त किया गया? तो आसिफ गफूर को क्वेटा में बारहवीं कोर कमांडर के तौर पर नियुक्त किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं आसिफ गफूर, ये पाकिस्तानी सेना के लेफ्टिनेंट जनरल हैं और इनको अभी क्वेटा में बारहवीं कोर कमांडर के तौर पर नियुक्त किया गया।
अब पाकिस्तान, तो ये है मैप में पाकिस्तान। पाकिस्तान की कैपिटल क्या है? इस्लामाबाद। पाकिस्तान की करेंसी क्या है? पाकिस्तानी रुपया। पाकिस्तान के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? शहबाज शरीफ। और पाकिस्तान के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? आरिफ अल्वी। अभी पाकिस्तान की पहली महिला हिंदू उप पुलिस अधीक्षक यानी कि डीएसपी मनीषा रूपेटा बनी है। भारत और पाकिस्तान के बीच बैक चैनल वार्ता का नेतृत्व करने वाले सत्येंद्र लांबा का इक्यासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया है। और वेस्टइंडीज के पूर्व कप्तान डेरेन सैमी को सितारा ए पाकिस्तान पुरस्कार मिला है। सितारा ए पाकिस्तान पुरस्कार ये वेस्टइंडीज के पूर्व कप्तान डेरेन सैमी को मिला। अच्छा, इंडिया और पाकिस्तान को डिवाइड करने वाली लाइन को क्या कहते हैं? Radcliffe line. Pakistan और अफगानिस्तान को डिवाइड करने वाली लाइन को क्या कहते हैं? Durand line. इंडिया और चाइना को डिवाइड करने वाली लाइन को क्या कहते हैं? McMahon line. यूएस और कनाडा को डिवाइड करने वाली लाइन को क्या कहते हैं? फोर्टी नाइन्थ पैरेलल। ऐसे ही नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया को डिवाइड करने वाली लाइन को थर्टी एट्थ पैरेलल कहते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डिवाइडिंग लाइन है, ये आप याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की कितनी नई आर्द्र भूमियों को रामसर सूची में शामिल किया गया है? तो अभी भारत की 10 आर्द्र भूमियों को रामसर सूची में शामिल किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। तो अब टोटल कितनी रामसर साइट्स हो गई हैं? टोटल हो गई हैं चौसठ। अच्छा, इंडिया ने रामसर सूची पर हस्ताक्षर कब किए थे? अपने देश भारत ने रामसर समझौते पर हस्ताक्षर किए थे उन्नीस सौ बयासी में। कब? 1982 में। अच्छा, टोटल चौंसठ हो गई हैं और ये जो 10 हैं जिसमें से 6 तमिलनाडु में है, एक गोवा में है, एक कर्नाटक में है, एक मध्य प्रदेश में है और एक उड़ीसा में है। इस तरह से 10 नई आर्द्रभूमियों को रामसर सूची में शामिल किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य की खगोलीय वेधशाला को यूनेस्को की महत्वपूर्ण संकटग्रस्त विरासत वेधशालाओं में शामिल किया गया? तो अभी बिहार की खगोलीय वेधशाला को यूनेस्को की महत्वपूर्ण संकटग्रस्त विरासत वेधशालाओं में शामिल किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब बिहार, तो ये है मैप में बिहार। बिहार की कैपिटल क्या है? पटना। बिहार के चीफ मिनिस्टर कौन है? नीतीश कुमार। और बिहार के गवर्नर कौन है? फागू चौहान। अच्छा, अभी फ्लिपकार्ट ने बिहार राज्य कौशल विकास निगम के साथ समझौता किया। भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के अनुसार भारत का सबसे बड़ा स्वर्ण भंडार बिहार में है। नीतीश कुमार ने बिहार के पूर्णिया जिले में देश के पहले इथेनॉल संयंत्र का उद्घाटन किया है और बिहार के रक्सौल में एफ एस एस ए आई की राष्ट्रीय खाद्य प्रयोगशाला का उद्घाटन किया गया। अच्छा, बिहार में कौन सा नेशनल पार्क है? बिहार में वाल्मीकि नेशनल पार्क है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत और किस देश की सेना के बीच युद्ध अभ्यास नामक अभ्यास आयोजित किया जाएगा? तो अभी अपने देश भारत और अमेरिका की सेना के बीच युद्ध अभ्यास नाम का अभ्यास आयोजित किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। इस एक्सरसाइज का नाम ही युद्ध अभ्यास है। मैंने आपको कई बार बताया है, इंडिया और अमेरिका के बीच में कौन-कौन सी डिफेंस एक्सरसाइज होती हैं? कोप इंडिया, टाइगर ट्रंप, वज्र प्रहार और युद्ध अभ्यास, जिसमें से युद्ध अभ्यास का आयोजन अभी उत्तराखंड के औली में किया जाएगा। और ये इसका कौन सा संस्करण होगा? ये इसका अठारहवां संस्करण होगा। कौन सा? अठारहवां। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा तैरता सौर ऊर्जा संयंत्र कहाँ बनाया जाएगा? तो अभी मध्य प्रदेश में विश्व का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र बनाया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नवीनीकरण ऊर्जा मंत्रालय के द्वारा विश्व का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र मध्य प्रदेश के खंडवा में बनाया जाएगा। अब मध्य प्रदेश, तो ये है मैप में मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश की कैपिटल क्या है? भोपाल। अच्छा, भोपाल में है भोजताल। मध्य प्रदेश की चीफ मिनिस्टर है शिवराज सिंह चौहान और मध्य प्रदेश के गवर्नर कौन है? मंगू भाई सी पटेल। अभी अमर शहीद चंद्रशेखर की भव्य प्रतिमा भोपाल में स्थापित की जाएगी। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने भोपाल में आरोग्य मंथन कार्यक्रम का उद्घाटन किया था। चैंपियन ऑफ चेंज अवार्ड 2021 इसकी घोषणा मध्य प्रदेश में हुई। खजुराहो नृत्य महोत्सव का आयोजन मध्य प्रदेश में हुआ और कॉलर वाली बागिन के नाम से मशहूर एक बागिन का निधन हुआ है। इसे मध्य प्रदेश में सुपर मॉम के नाम से जाना जाता था। अच्छा, मध्य प्रदेश में कौन-कौन से नेशनल पार्क हैं? कान्हा, बांधवगढ़, माधव, संजय, पन्ना और सतपुड़ा नेशनल पार्क। ये मध्य प्रदेश के इंपोर्टेंट नेशनल पार्क हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी lion of the skies Hardit Singh Malik the royal air force and the first world war नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो ये बुक लिखी है स्टीफन वार्कर ने। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। आपको बुक का नाम याद रखना है और इसके राइटर हैं स्टीफन वार्कर, इनका नाम याद रखना है। अच्छा, कल ही मैंने आपको बताया था कि अमित सिन्हा और जॉय भट्टाचार्य द्वारा लिखित पुस्तक do different the untold Dhoni नामक पुस्तक का विमोचन किया गया। एक ये बुक है the journey of a nation 75 years of Indian economy, इसको संजय बारू ने लिखा है। और एक ये बुक है Dilip Kumar in the shadow of a legend नामक पुस्तक, इसको फैजल फारूकी के द्वारा प्रकाशित किया गया।
अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में आदिपुरम महोत्सव 2022 किस राज्य में मनाया गया? तो अभी तमिलनाडु में आदिपुरम महोत्सव 2022 मनाया गया। यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में कृषि अवसंरचना कोष के उपयोग में कौन शीर्ष पर रहा है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस हज़ार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। NEXT EXAM always with you. Thanks for watching.